Hello everyone, welcome back to the channel. So अभी जिन कैंडिडेट्स को ये सेक्शन दिख रहा है जो अभी स्क्रीन पे है, मतलब मेरा जो कैंडिडेट लॉगिन पोर्टल है मैंने उसमें लॉगिन कर लिया, फिर मुझे ऐसा सेक्शन दिख रहा है जिसमें मेरा अलॉटमेंट लेटर और सीट एक्सेप्टेंस फ़ी का ऑप्शन शो हो रहा है। जिन कैंडिडेट्स का नहीं शो हो रहा है, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप एक दो दिन का टाइम दे दीजिए। माइट भी थोड़ा सा डिले हो के वो अपलोड होने में टाइम ले रहा है, इस वजह से ये इतना किसी कैंडिडेट में दिख रहा है, किसी कैंडिडेट के पोर्टल में नहीं दिख रहा है, इस वजह से हो सकता है। प्लीज़ थोड़ा सा टाइम दीजिए एक दो दिन का, बिकॉज फर्स्ट counselling की डेट सिक्स्थ ऑफ जून तक है। सिक्स्थ ऑफ जून की रात eleven fifty nine P M close होगा, उसके पहले नहीं क्लोज होगा। तो जिन कैंडिडेट्स का ये पोर्शन ओपन हो चुका है, तो जब वो अलॉटमेंट लेटर पे क्लिक करेंगे तो उनको जो सेक्शन दिखेगा वो ये दिखेगा कि उनको बताया जाएगा कि उनका सीट अलॉटेड कहाँ पे है, कौन से कैटेगरी से वो बिलोंग करते हैं। ये जैसे एम के स्टूडेंट का रिजल्ट है तो एम शो कर रहा है, और जो कैंपस इनको अलॉट हुआ है वो कैंपस है NIFT कांगड़ा। वैसे आप लोगों को भी जिन कैंडिडेट्स का ओपन हो चुका है उनको शो हो रहा होगा कि कौन सा कैंपस अलॉट हुआ है। अब यहाँ पे देखिए बहुत क्लियरली मेंशन है जो मैंने अभी बोला था कि सिक्स्थ ऑफ जून तक है और एंड टाइम 11:59 है, पेमेंट टिल 11:59 ऑन 6/6/2023, ठीक है। तो जो जिनका पोर्टल नहीं हो, मतलब अलॉटमेंट लेटर नहीं आया, तो प्लीज़ परेशान मत होइए, प्लीज़ एक दो दिन का टाइम दीजिए। फिर इस पेज के बाद आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे क्लिक करना है। अगर आपको अपना सीट अपग्रेड करना है, अपग्रेड करने का मतलब ये हो जाता है कि आपने अपनी सीट इस NIFT के कैंपस में तो सिक्योर कर ही ली है, सेफ कर ही ली है, आपने इसको बुक कर लिया है, और आप अदर कैंपसेस का भी अगर आपको प्रेफरेंस मिलेगा तो आप उसके साथ भी जाएंगे। ये मतलब होता है सी अपग्रेड करने का। फ्रीज़ करने का मतलब कि मुझे मेरे प्रेफर्ड कैंपस के साथ जो सीट चाहिए था वो मैंने फ्रीज़, वो मुझे मिल गया है, अब मुझे आगे काउंसलिंग राउंड्स में नहीं बैठना। फिर स्लाइड है, तो ये वाला वीडियो आप प्लीज़ देख लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कार्ड्स में और इस वीडियो के एंड में भी दिख जाएगा आपको। फिर मेरा पोर्टल ऐसे कुछ ओपन होता है। अगर मैं क्लिक करती हूँ सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे तो ये पोर्टल ओपन होगा जिसमें मेरी पूरी फ़ीस है जो है one lakh eighty three thousand two hundred, जो मुझे एम डेस प्रोग्राम के लिए NIFT कांगड़ा में पे करनी है। अब पेमेंट के लिए आपके पास चार ऑप्शन हैं, या तो आप क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हो, या डेबिट कार्ड से, या एन ई एफ टी से, N E F T S B I से, या N E F T other bank से। जब आप ये फाइनल पी पे, फ़ी पेमेंट कर दोगे, इस कैंडिडेट का पेमेंट नहीं हुआ है इसलिए फाइनल स्क्रीन आपसे आपको नहीं शो हो, हो पा रही है। फाइनल पेमेंट करने के बाद आपका यहाँ पे वो तीन ऑप्शन पूछेगा, मतलब फ्रीज़ करना है आपको, स्लाइड करना है, अपग्रेड करना है। उन तीन ऑप्शंस में से आप एक ऑप्शन के साथ जा सकते हो। अगेन इन ऑप्शंस का मीनिंग क्या है, लास्ट में वीडियो आप लोगों को दिख गया होगा स्क्रीन पे, प्लीज़ इस वीडियो को देख लीजिएगा और क्लियर हो जाएगा। अगेन रिक्वेस्ट है, जिन स्टूडेंट्स का Allotment लेटर नहीं अभी शो हो रहा है, प्लीज़ होल्ड करिए एक दो दिन। Last date, last date first counselling session के सिक्स्थ ऑफ जून है, तो प्लीज़ होल्ड कर लीजिए, मोस्ट प्रोबेबली एक दो दिन में आ जाएगा। और जिनका रैंक बहुत ज़्यादा है, मतलब four thousand, three thousand, five thousand है, तो माइट भी चांसेस हैं कि उनका सेकेंड काउंसलिंग राउंड में अपीयर हो allotment letter. So it's a request, please wait for the time being. And Jin candidates का हो गया है, आप ये, अ, पोर्टल, ये स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हैं फॉर द एडमिशन। अब यहाँ पे एक और चीज़ है, किसी बच्चे ने पूछा था कि मैम रिफ़ंड का क्या केस है, तो रिफ़ंड वाली वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से रिफ़ंड वाला केस भी देख, देख सकते हैं। एक्चुअली जो रिफ़ंड और ये जो आप लोग के छोटी छोटी क्वेरीज है ना, तो ये जो प्रॉस्पेक्टस आता है ना NIFT का, उसमें आपके सारे एनेक्शर होते हैं। उसमें आपका एंटी रैगिंग हो गया, फ़ी रिफ़ंड हो गया, आपका अगर फाइनल डिग्री है ऐसा कुछ नहीं मिला है तो फिर वो कैसे करना है, तो ये सारी चीज़ें वो अपेंडिक्स आपको फिल करके जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो ना NIFT का, तब आपको जब आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट और ये सब, अ, करते हो और फर्स्ट राउंड के रिज़ल्ट के बाद आपको ये सब डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं। तो ये सब डॉक्यूमेंट आपको पहले ही अपलोड करने होते हैं, अभी नहीं अपलोड करने हैं एट दिस टाइम, क्योंकि एट दिस पॉइंट तो कुछ अपलोड होगा ही नहीं। एट दिस पॉइंट तो फाइनल पेमेंट और कैंपस अलॉट होगा और जो उसको फर्दर काउंसलिंग के लिए जाना है वो फर्दर काउंसलिंग के लिए जा सकता है। So this is the thing. So highly request है, प्लीज़ एक दो दिन का वेट कर लीजिए जिनका Allotment लेटर नहीं आया है। And all the very best for your, uh, campus allotments. And जैसे जैसे जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिलती जाएगी और जितनी ज़्यादा हेल्प, uh, मैं आप लोगों की कर पाऊँगी, I will be doing that. And जो भी हेल्प होगी वो आप लोगों को प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स और इन सबसे अटैच करके मिल जाएगी, सो that वो मिसलीडिंग और मिस गाइडेंस का वो प्रॉब्लम ना हो आपको। And thank you so much for watching the video. Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.